हेलो बच्चों, नमस्कार। शुरू कर रहे हैं vector algebra class twelfth mathematics. तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। सुनिए, वेक्टर क्या होता है? वेक्टर एक ऐसी क्वांटिटी होती है जिसमें, जिसका अपना एक डायरेक्शन होता है और उसकी एक मैग्नीट्यूड भी होती है। देखो, मैग्नीट्यूड तो सभी फिजिकल क्वांटिटी की होती है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो जिस फिजिकल क्वांटिटी में डायरेक्शन भी हो उसको वेक्टर कह देते हैं, और जिसमें डायरेक्शन नहीं हो उसको स्केलर कह देते हैं। तो जैसे स्केलर और वेक्टर के अगर कुछ उदाहरण देखें कि सर एक आधे एग्जाम्पल बताओ, तो वेक्टर में मैं पहला बताना चाहूँगा जो सबसे इजी, डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर होता है। डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर होता है, और इधर आप लिख सकते हो जैसे डिस्टेंस, डिस्टेंस एक स्केलर क्वांटिटी होता है। दूसरा इधर आप लिख सकते हो वेक्टर में वेलोसिटी, आपने सुना होगा वेलोसिटी वेक्टर होता है, और आपने स्पीड भी सुना होगा, तो स्पीड को आप इधर डाल सकते हो, ठीक है। तो ये जो इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, इंट्रोडक्शन है, ये इंट्रोडक्शन कह सकते हो आप एक्सरसाइज 10.1 का, ठीक है, एक्सरसाइज 10.1 का। इसके अलावा वेलोसिटी के अलावा आप यहाँ पर एक्सेलरेशन डाल सकते हो। एक्सेलरेशन जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। इसके अलावा आप यहाँ पे आप फोर्स डाल सकते हो, फोर्स एक वेक्टर क्वांटिटी है। एंड uh, जैसे एक uh, होता है वर्क, वर्क स्केलर क्वांटिटी होता है बच्चे, तो स्केलर वर्क आप यहाँ पे डाल सकते हो। uh, इसके अलावा जितनी भी एनर्जीज होती है, kinetic energy, potential energy, heat वगैरह, ये सब क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया, तो there are so many things, ठीक है। नॉर्मल सी जो मेजर चीज़ है वो मैंने आपको यहाँ पे लिख के बता दिया, कौन सा स्केलर है कौन सा वेक्टर है, ठीक है। तो वेक्टर को हम देखो ऐसे पढ़ते हैं, जैसे मान लो सबसे पहले देखो एक कोई, ये देखो मान लो कि एक थ्री डायमेंशनल स्पेस है और ये है ओरिजिन zero comma zero comma zero. यहाँ पे कोई पॉइंट है, लेट से ए कोई पॉइंट है, इसका कोऑर्डिनेट है x comma y comma z, ठीक है। तो हम जो ये जो ए क्या है, ए तो पॉइंट है, लेकिन ये एक्स वाई जेड यूनिट दूर है एक्स वाई जेड एक्सिस से। तो अगर आप ओरिजिन से यहाँ तक अगर एक लाइन जोड़ दोगे तो ये इसका एक पोजीशन वेक्टर कहलाएगा, जिसका डायरेक्शन है ओ टू ए, मतलब ओरिजिन से ए तक। तो जैसे अगर ओ ए वेक्टर लिखेंगे ऐसे ओ ए वेक्टर लिखा जाता है, इसको पढ़ते कैसे, ओ ए वेक्टर। ये है हमारा O A vector is the, ये है पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर of point A, A का पोजीशन वेक्टर है। कहने का मतलब है ये पोजीशन को इंडिकेट कर रहा है। क्या कर रहा है? पोजीशन को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो ओ ए वेक्टर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ओ ए वेक्टर हो जाएगा X I cap Y J cap Z K cap. तो बच्चे यहाँ पे देखो आई जे के क्या है, आई जे के जो है ये यूनिट वेक्टर होता है in the direction of X axis, Y axis, Z axis, ठीक है। मतलब ये जो है ना, ये डायरेक्शन इंडिकेट कर रहा है कि हाँ भाई देखो एक्स यूनिट आई ओ एक्स एक्सिस पर, वाई यूनिट वाई एक्सिस पर, जेड यूनिट जेड एक्सिस पर, ठीक है। इसकी जगह हम कुछ और भी वैल्यू ले सकते हैं, मतलब जैसे ये देखो, अगर मान लो मैं इसको बोलता कि ये ए बी सी है, तो यही चीज़ होता है A I cap B J cap C K cap, मतलब A unit on X axis, B unit on Y axis, C unit on Z axis. Clear है? ओके। तो ये तो डायरेक्शन बताने के लिए है कि ये आई जे के तीनों ही डायरेक्शन में है, मतलब एक थ्री डायमेंशनल स्पेस में है। ओके, इसकी मैग्नीट्यूड की बात करें तो जैसे मैग्नीट्यूड अगर आपको निकालना है तो वो भी बहुत सिंपल है, that is under root A square plus B square plus C square, जो कॉफिशिएंट्स है उसका स्क्वायर करके सम कर दो, ठीक है, और रूट ले लो उसका, तो आपको मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। क्लियर है बात? ठीक है। तो आपने एक वेक्टर लिखना सीख लिया। अब हम एक नॉर्मल सी चीज़ लेते हैं, कोई भी वेक्टर ले लेते हैं, ठीक है, कोई भी वेक्टर ले लेते हैं। लेट ए वेक्टर है और ए वेक्टर है हमारा, अ, two I cap three J cap minus, uh, four K cap, ठीक है। इसमें जो आगे वाली जो वैल्यू होती है किसी भी वेक्टर की, ये जो आगे वाली, वाली वैल्यू, यहाँ पे ये टू, यहाँ पे थ्री और यहाँ पे ये माइनस फोर, इनको बोला जाता है Direction Ratio. क्या बोला जाता है इसको? Direction Ratio. तो डी आर Direction Ratio, तो ये हो गई two three minus four. Obvious सी बात है, एक्स एक्सिस पर, ये वाई एक्सिस पर और ये जेड एक्सिस पर है, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, जेड नहीं होगा यहाँ पे, माइनस जेड हो जाएगा ये Direction Ratio. तो अगर आपसे अगर Direction Ratio पूछते हैं किसी भी वेक्टर का, ध्यान देना, किसी भी वेक्टर का अगर Direction Ratio पूछता है, I am repeating again, अगर आपसे किसी वेक्टर का Direction Ratio पूछा जाए तो ऑब्वियस सी बात है वो आपसे वेक्टर के कोफिशिएंट जानना चाह रहा है। मान लो एक एग्जाम्पल के तौर पे कोई एक पॉइंट है ए, इसके कोऑर्डिनेट दे दिया आपको मान लो one comma two comma three. एक कोऑर्ड एक पॉइंट है बी, इसके कोऑर्डिनेट दे दिया आपको minus one comma two comma minus three, और वो बोल दे कि find, find D R of A B vector. तो पहले तो आपको ए बी वेक्टर निकालना पड़ेगा। तो आप एक चीज़ समझिए, यहाँ पे दो पॉइंट से आप वेक्टर कैसे निकाल सकते हैं। ये रहा आपका दो पॉइंट, ठीक है, in the direction of A to B. तो जब ए बी वेक्टर निकालना है तो आप बी के कोऑर्डिनेट माइनस ए के कोऑर्डिनेट कर दीजिए। तो माइनस वन माइनस वन कितना हो गया, माइनस टू। तो minus two I cap, two minus two तो बचे ये तो ज़ीरो ही हो जाएगा, two minus two J cap plus minus three minus three minus three minus three K cap. तो ये हो गया minus two I cap zero J cap minus six K cap. तो डी आर क्या हो गए इसके, डी आर हो गए इसके minus two zero minus six. Obvious सी बात है, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर है, ओके। नाउ एक चीज पे चर्चा करते हैं, यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर अभी मैं बाद में आपको टाइप्स ऑफ वेक्टर पढ़ाऊंगा, बट पहले आप यूनिट वेक्टर समझिए। यूनिट वेक्टर ऐसे वेक्टर को बोलते हैं जिनका मैग्नीट्यूड वन हो, जिनका मैग्नीट्यूड वन हो। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर मैग्नीट्यूड बराबर वन, मैग्नीट्यूड बराबर वन। तो देखिए जैसे यूनिट वेक्टर मैग्नीट्यूड वन होता है तो ऑब्वियस सी बात है, देखो इसको निकालेंगे कैसे। जैसे हमारे पास कोई एक वेक्टर है, उस वेक्टर के, उस वेक्टर को अगर, उस वेक्टर को अगर उसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए, ठीक है, जो भी मैग्नीट्यूड होगा उसके मैग्नीट्यूड से ही डिवाइड कर दिया जाए तो हमें यूनिट वेक्टर मिल जाएगा। यूनिट वेक्टर को एन कैप से डिनोट करते हैं, तो जो भी वेक्टर होगा ए पे कैप लग जाएगा। देखो जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कोई एक वेक्टर है, वेक्टर ए है, लेट से I cap plus two J cap plus three K cap. तो जैसे इसको यूनिट वेक्टर में कन्वर्ट करना है तो पहले इसका मैग्नीट्यूड निकलेगा। मैग्नीट्यूड क्या हो जाता है, देखो अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था ना, ये इनके जो कॉफिशेंट को स्क्वायर करके सम करके और रूट ले लेना। तो वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, ये देखो ये रूट फिफ्ट फोर्टीन आएगा।
तो जैसे ए कैप निकालना है, यूनिट वेक्टर निकालना है, तो आपके ये I cap, two J cap, three K cap by में रूट फोर्टीन, या फिर one by root fourteen I cap लिख लो, two by root fourteen J cap लिख लो, three by root fourteen K cap लिख लो। ऐसे आ गया हमारे पास। क्लियर है? तो यूनिट वेक्टर हम ऐसे निकाल सकते हैं। अब एक चीज़ बता देता हूँ, एक होता है direction cosine, direction cosines, direction cosine simple सी चीज़ है। देखो दो अलग अलग तरीके से बताता हूँ, एक सिंपल तरीका बताता हूँ। यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर के, यूनिट वेक्टर के जो कॉफिशिएंट्स है, ये वाली चीज़ें के कॉफिशिएंट्स को डीसी Direction Cosines कहते हैं। एक तो ये चीज़ हो गया सबसे आसान तरीका कि अगर आपको किसी वेक्टर के डीसी बताने हैं तो एक काम करो, आप उसको यूनिट वेक्टर में कन्वर्ट करो और then उसकी वैल्यू देख लो। नाउ अब जरा देखो, ये जो डीसी जो होते हैं ये एल, एम और एन होते हैं, ठीक है, मतलब तीन का, तीन कॉफिशिएंट होते हैं ना, तो डीसी भी तीन हो जाते हैं। तो अब क्योंकि ये यूनिट वेक्टर के कॉफिशिएंट्स हैं तो इसीलिए जो L square plus M square plus N square की जो वैल्यू वो क्या रहेगी, वो वन रहेगी। L square plus M square plus N square की वैल्यू वन रहेगी। अरे ये देखो ना, कोई मान लो कोई यूनिट वेक्टर है तो ये L I cap M J cap plus N K cap, अब इसका मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड होता है वन, और मैग्नीट्यूड का formula under root L square M square N square बराबर वन, स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो ये आ जाएगा। क्लियर है? दूसरा तरीका ये है कि डायरेक्शन, देखो कॉस या फिर cosine angle of directional angle, directional angle कहने का मतलब है, देखो कोई एक वेक्टर है, कोई एक वेक्टर है एक्स एक्सिस के साथ में लेट से वो कुछ एंगल बना रहा है, अल्फा एंगल बना रहा है, वाई एक्सिस के साथ कोई एक वेक्टर मान लो बीटा एंगल बना रहा है, और जेड एक्सिस के साथ में कोई vector let से गामा एंगल बना रहा है। तो ये, ये जो कॉस अल्फा निकालोगे यही होता है एल, और कॉस बीटा जो निकालोगे वो होता है एम, और कॉस गामा जो निकालोगे ना वो हो जाता है एन। जो डायरेक्शनल एंगल होते हैं ना, ये जो अल्फा बीटा गामा जो मैंने लिखा है, इसको ही डायरेक्शनल एंगल कहते हैं। और ये डायरेक्शनल एंगल का अगर कोसाइन आप निकाल लेते हो तो ये आपको क्या दे देता है, Direction Cosines. क्या दे देता है ये आपको, Direction Cosines. क्लियर है? होपफुली आपको Direction Cosines और डायरेक्शन रेशियो समझ में आ गया होगा। डायरेक्शन रेशियो किसी भी वेक्टर का नॉर्मल कॉफिशिएंट्स होता है। जैसे कि ये ए वेक्टर दिया था ना, अब ए वेक्टर का हमसे अगर डी आर पूछता तो तब तो कोई दिक्कत ही नहीं थी। क्या ये वन टू और थ्री ये हो गया Direction Cosines और डायरेक्शन रेशियो। और जब Direction Cosines जब पूछ लिया ना तो यूनिट वेक्टर के कॉफिशिएंट्स को कहते हैं, that is one by root fourteen, two by root fourteen और थ्री बाय रूट फोर्टीन। मतलब डायरेक्शन रेशियो को अगर मैग्नीट्यूड से डिवाइड कर दिया जाए तो डायरेक्शन कोफिशिएंट हमें मिल जाता है। क्लियर है? होपफुली इतना समझ में आपको आ गया होगा। चलिए अब आगे बात करते हैं types of vector. Types of vector in terms of magnitude और डायरेक्शन। ठीक है, तो पहला है zero vector. Zero vector, zero vector का देखो मैग्नीट्यूड तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या रहेगा, जीरो, और डायरेक्शन कुछ भी हो सकता है, एनी। ठीक है, कोई भी डायरेक्शन। जीरो वेक्टर होता है क्या, एक पॉइंट जिसका मैग्नीट्यूड जीरो है। ठीक है, और पॉइंट की क्या डायरेक्शन होती है, कुछ भी हो सकता है भाई। ठीक है, कोई लॉजिकल थोड़ी ना है। ओके, दूसरा यूनिट वेक्टर। अभी यूनिट वेक्टर तो अभी हमने चर्चा कर ही लिया। यूनिट वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड रहता है वो वन रहता है। मैग्नीट्यूड क्या रहता है, वन। और यूनिट वेक्टर का अगर डायरेक्शन की बात करें तो डायरेक्शन भी कुछ भी हो सकता है। ठीक है, किसी भी डायरेक्शन में वन यूनिट का वेक्टर हो सकता है, एक्स वाई जेड या फिर एक्स वाई वाई जेड, कहीं पर भी हो सकता है। तीसरा बच्चे ये है को इनिशियल वेक्टर। को इनिशियल, को इनिशियल वेक्टर। देखो इसमें दो वेक्टर जिनका स्टार्टिंग पॉइंट सेम हो ना, जैसे कि मान लो यहाँ पे ये कोई ओ पॉइंट है, यहाँ से एक वेक्टर इधर जा रहा है और एक वेक्टर इधर जा रहा है, या फिर एक वेक्टर इधर जा रहा है, इधर जा रहा है, इधर जा रहा है। ऐसे वेक्टर जिनका इनिशियल पॉइंट सेम हो, ऐसे वेक्टर जिनका इनिशियल पॉइंट सेम हो, such vector is called co initial vector. ठीक है, तो को इनिशियल में मैं एक ही चीज लिखना चाहूंगा, initial point same, initial point same.
ठीक है, बाकी उनका मैग्नीट्यूड कुछ भी हो, डायरेक्शन कुछ भी हो, ओरिजिन बस एक हो, स्टार्ट एक जगह से हो रहा हो, ठीक है, को इनिशियल वेक्टर। नाउ अब बात करते हैं कोलीनियर वेक्टर। चौथा कोलीनियर वेक्टर। कोलीनियर वेक्टर, देखो कोलीनियर वेक्टर किसको कहेंगे, तो कोलीनियर वेक्टर देखो, जो ऐसे वेक्टर जो एक ही लाइन में हो या फिर वो पैरेलल हो या फिर किसी एक सेम लाइन के दोनों ही पैरेलल हो। तो इसमें मैं को कोलीनियर वेक्टर में मैं इसमें पहली चीज़ पैरेलल वेक्टर को डाल दूंगा। हाँ भाई, पैरेलल वेक्टर जो होगा वो कोलीनियर वेक्टर होंगे। दूसरी चीज़ मैं एंटी पैरेलल वेक्टर को डाल दूंगा, एंटी पैरेलल वेक्टर, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर, अगर दो वेक्टर के बीच में अगर आपने एंगल या तो ज़ीरो डिग्री प्रूफ कर दिया या फिर आपने 180 डिग्री प्रूफ कर दिया तो वो कोलीनियर वेक्टर हो गया। या फिर आपने ये प्रूफ कर दिया कि एक वेक्टर दूसरे वेक्टर से लैम्डा टाइम्स है या के टाइम्स है, तब भी वो कोलीनियर वेक्टर हो गया। समझ में आ रहा है? एंगल के हिसाब से भी आप प्रूफ कर सकते हैं। जैसे मैं देखो इस वाले का एग्जाम्पल ले लेता हूँ एक का। जैसे मैंने कोई एक वेक्टर लिया ए वेक्टर, ठीक है, ए वेक्टर लिया मैंने two I cap plus four J cap plus six K cap, इस तरीके से। और बी वेक्टर मैंने लिया, बी वेक्टर लिया मैंने I cap, two J cap, three K cap. तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ए वेक्टर जो है वो टू टाइम्स लिया है मैंने वेक्टर बी की, तो लैम्डा की वैल्यू टू हो गई। तो ऐसे वेक्टर जो कि पर्टिकुलर किसी दूसरे वेक्टर से लैम्डा टाइम्स है तो they are collinear vector, they are collinear vector. Now पांचवें टाइप का वेक्टर की बात करते हैं, इक्वल वेक्टर, ठीक है, इक्वल वेक्टर। अब ये तो इक्वल ही आ गया भाई, इक्वल का क्या मतलब, हर तरीके से सेम। तो मैं इसमें तो लिखना चाहूँगा आराम से मैग्नीट्यूड इक्वल और डायरेक्शन सेम, मैग्नीट्यूड इक्वल और डायरेक्शन सेम, तो उसको इक्वल वेक्टर कहेंगे। छठी चीज negative of a vector, negative of a vector, negative of a vector मतलब जैसे वेक्टर मान लो इधर की तरफ है, इसमें देखो मैग्नीट्यूड सेम रहेगा और डायरेक्शन जो है वो अपोजिट रहेगी, मैग्नीट्यूड सेम डायरेक्शन अपोजिट, तो एक इधर तो एक इधर, मतलब ये अगर ए वेक्टर है तो इसका नेगेटिव जो है वो माइनस ए हो जाएगा। क्लियर है? बहुत इजी सी चीज़ है, ठीक है, ओके। तो ये इंट्रोडक्शन है आपका टेन पॉइंट एक्सरसाइज के लिए, आप नेक्स्ट वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much, very.